सीधे हम आपको लखनऊ लेकर चलते हैं। बीएसपी प्रमुख मायावती इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं।
शास्त्री मार्ग लखनऊ भी आवंटित किया गया था, जिस बंगले को मैंने दिनांक 19/5/2018 को ही खाली कर दिया है और स्पीड पोस्ट द्वारा इसका पोजीशन भी चाबी सहित सरकार को दे दिया है। इसके साथ ही 13A माल एवेन्यू लखनऊ का वो भाग जिसमें मैं ठहरती रही हूँ, उसको आज मैं दिनांक 2 जून 2018 को खाली कर रही हूँ तथा शासन आदेश दिनांक 13/1/2011 के तहत अब ये भाग भी खाली होने पर मान्यवर श्री कांशीराम जी यादगार विश्राम स्थल का ही भाग कहलाएगा। इसके साथ ही माननीय सुप्रीम कोर्ट के आए फैसले के अनुसार इस स्थल के आवासीय भाग जिसमें मैं रहती थी उसको छोड़ने के उपरांत संपूर्ण बंगला नंबर 13A माल एवेन्यू जो मान्यवर श्री कांशीराम जी यादगार स्थल है, उसके रखरखाव व सुरक्षा आदि की वर्तमान प्रदेश सरकार का पूरे तौर से सही व उचित व्यवस्था किए जाने का दायित्व है। जैसा कि कैबिनेट के निर्णय के अनुसार आदेश दिनांक 13/1/2011 में निर्देशित है, जिसकी प्रतिलिपि मीडिया बंधुओं को भी दी जा चुकी है। क्योंकि इस स्थल की सुरक्षा व रखरखाव आदि अभी तक अधिकांश मेरी सुरक्षा व रखरखाव में लगे मेरे कर्मी ही करते रहे हैं, जो कि अब मेरे प्राइवेट निवास पर चले जाएंगे। यहाँ पर आए मीडिया बंधुओं, वैसे तो आप सभी लोग इस प्रांगण में अनेकों बार आ चुके हैं, परंतु फिर भी मैं आज आप सभी लोगों से यह अनुरोध करूंगी कि आज आप इस पूरे परिसर का भ्रमण मेरे साथ जरूर करें। पूरा परिसर मैं आज आपको दिखाऊंगी, अंदर भी और बाहर भी। क्या आप सभी लोगों से मैं अनुरोध करूंगी कि आज आप इस पूरे परिसर का भ्रमण मेरे साथ जरूर करें तथा इसकी फोटोग्राफी भी करें तथा इस बंगले के अंदर चलकर उस आवासीय भाग को भी जरूर देखें जिसमें मैं अभी तक रहती थी। अभी तो मैं आज जा रही हूँ अपने प्राइवेट बंगले में, और इस स्थल में घूमने के उपरांत आप स्वयं ये देखेंगे कि इस परिसर में मुख्य तौर पर मान्यवर श्री कांशीराम जी विश्राम कक्ष, लाइब्रेरी, मीटिंग हॉल, रसोई एवं जलपान कक्ष तथा मीटिंग रूम, स्थल की व्यवस्था हेतु कई स्टोर व प्रतीक्षा रूम तथा सफाई व रखरखाव कर्मी रूम, सुश्री मायावती जी विश्राम कक्ष, मुख्य रसोई व भोजनालय कक्ष तथा मान्यवर श्री कांशीराम जी के मुख्य परिसर में स्थित म्यूरल स्थल भाग 1 जो मेरे पीछे है एकदम बिल्कुल, वह इसके भीतरी दीर्घा में स्थित म्यूरल भाग 2 तथा पीछे बरामदे में लगे 2 म्यूरल, कई छोटी बैठकें, जनरेटर।
तो बंगला खाली करने के बाद मायावती बोलती हुई कांशीराम स्मारक के भीतर मीडिया को लेकर के जाएंगी। देखिए, मायावती ने बोला है कि उन्होंने 13A mall Avenue खाली कर दिया और यहां बने कांशीराम स्मारक का रखरखाव राज्य सरकार करे। मीडिया को भी दिखा रही हैं स्मारक की इमारत मायावती।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।